जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक एनर्जी मीटर, एक दो फ्यूज, एक न्यूट्रल, एक फ़ेज़ के लिए, एक डीपी स्विच, एक डीपी MCB और उसके बाद एक बोर्ड है, इसमें चार स्विच है, एक सॉकेट है, एक फ्यूज है। उसका वायरिंग का आज बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए आज ये बात करते हैं। देखिए पोलो से, देखिए जो पोलो पर से आता है दो वायर आता है, एक फ़ेज़ और एक न्यूट्रल, ठीक है। तो देखिए जो फ़ेज़ आता है वो एनर्जी मीटर में सिंगल फ़ेज़ एनर्जी मीटर में चार टर्मिनल होता है, ठीक है। तो जो फ़ेज़ वाला वायर होता है वहाँ लेकर आएँगे और एक टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। और जो यहाँ फ़ेज़ देखिए, यहाँ जो फ़ेज़ कनेक्ट करेंगे तो यहाँ से जुड़ा रहता है अंदर, ठीक है। यहाँ से फ़ेज़ हमारा आउट कर जाएगा, ये चला आएगा सीधे फ्यूज में, ठीक है, ये आ जाएगा। राम देखिए तो फ़ेज़ वायर आ जाएगा एक फ्यूज में पहले, ठीक है। देखिए अब रहा न्यूट्रल की बात, न्यूट्रल देखिए, और जो न्यूट्रल आएगा यहाँ से चला जाएगा मीटर में, दूसरे के टर्मिनल पर जाएगा, और फिर न्यूट्रल यहाँ से इन किया, यहाँ से आउट करेगा। देखिए इसको लेकर आएँगे हम यहाँ दूसरे फ्यूज में, यहाँ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ अब यहाँ से फ़ेज़ आउट होगा, देखिए यहाँ से अब फ्यूज के बाद से kit kat fuse है, ये ध्यान रखिएगा kit kat fuse है। अब kit kat fuse से पहला फ्यूज से आउट करेगा तो आ जाएगा डीपी स्विच में, फ़ेज़ यहाँ से उठाया। अब यहाँ से फिर न्यूट्रल यहाँ से आउट होगा और डीपी स्विच में इन हो जाएगा, देखिए, ठीक है। उसके बाद डीपी स्विच से फिर यहाँ से इन किया, kit kat स्विच के बाद से डीपी स्विच में इन किया, उसके बाद यहाँ से आउट करेगा, तो यहाँ से आउट करेगा तो यहाँ से फ़ेज़ इस वाले टर्मिनल से फिर आउट करेगा, देखिए फिर लेके आएँगे डीपी MCB में, ठीक है। डीपी MCB में नीचे वाले टर्मिनल में इन करा देंगे, ठीक है। उसके बाद लेकर आएँगे न्यूट्रल, देखिए फिर यहाँ दूसरे टर्मिनल पर इन करा देंगे, ठीक है। अब यहाँ से डीपी MCB तर से फिर यहाँ से आउट करेगा, देखिए ये आउट करेगा तो सीधे आएगा यहाँ बोर्ड जो लगाए हैं, जैसे मान लीजिए एक रूम ही है, रूम में एक बोर्ड हुआ तो उसी में मान लें यहाँ से, उसके बाद डबल पोल MCB के बाद से देखिए DP double pole DP switch का फार्मूला होता है डबल पोल स्विच, ठीक है। यहाँ से double pole MCB, DP MCB का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जो जो इन कराए हैं हम फ़ेज़ न्यूट्रल, उसके बाद यहाँ से हम आउट कराएँगे, ठीक है। आउट कराएँगे तो उसको लेकर आएँगे डायरेक्ट फ्यूज में। फ़ेज़ जो आउट कराएँगे यहाँ से, उसके बाद लेकर आएँगे सीधा हम फ्यूज में, ठीक है। देखिए हम करते हैं, फ्यूज में दो टर्मिनल होता है, एक टर्मिनल पर जुड़ जाएगा, इन कर जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से जो फेज इन कर गया तो फ्यूज में फिर दूसरे वाले टर्मिनल से हम आउट कराएँगे, ठीक है। तो फेज आउट होगा तो ये सीधे लेकर चले आएँगे यहाँ स्विच में, देखिए नीचे वाले टर्मिनल पर जुड़ गया। फिर देखिए यहाँ से जितने नीचे वाले टर्मिनल है ना, स्विच है ये, ठीक है, ये इसको आपस में शॉर्ट कर देते हैं, ठीक है, हो गया। ये बच गया सॉकेट, ठीक है। तो मान लीजिए हम इस स्विच से ये सॉकेट को कंट्रोल करना है, ठीक है। तो यहाँ से हम ऊपर वाले जो टर्मिनल होता है उससे हम आउट कराएँगे और देखिए इस वाले पॉइंट में जोड़ देंगे, ठीक है। और रह गया अब सॉकेट में फ़ेज़ न्यूट्रल दोनों लगता है, ठीक है। तो यहाँ से न्यूट्रल हम यहाँ से निकालते हैं, जो डबल पोल MCB है यहाँ से न्यूट्रल लेकर आते हैं, देखिए सीधर लेकर आएँगे, ठीक है, इसको लाकर सॉकेट में लगा देंगे हम। अब देखिए मान लीजिए कि ये लैंप हो गया, ये फैन हो गया, आपके रूम में अगर ये दो लैंप है एक फैन है उसके लिए देख लीजिए। अब तीन स्विच बचा तो तीन स्विच है तो उसके बाद देखिए इस इस स्विच से मान लीजिए एक लैंप कंट्रोल करना है, इस स्विच से ये पंखा कंट्रोल करना है, इस स्विच से ये लैंप कंट्रोल करना है। तो देखिए कैसे कंट्रोल करेंगे हम। इस जो स्विच वाला दूसरा ऊपर वाला पॉइंट है इसको सीधे ले जाकर हम कहाँ लगा देंगे एक लैंप के टर्मिनल पर। ये जो ये स्विच वाला है दूसरा स्विच, इसको सीधे ले जाकर लगा देंगे पंखा का एक टर्मिनल पर। देखिए और जो तीसरा है उसको भी यहाँ से आउट कराएँगे, ले जाकर लैंप के इस वाले पॉइंट पर लगा देंगे। और जो न्यूट्रल है, जो देखिए जो न्यूट्रल हो गया तो मान लीजिए लैंप फैन और लैंप जलाने में तो न्यूट्रल चाहिए ही, तो यहाँ से देखिए यहाँ से हम सीधे यहाँ से निकाल लेंगे और देखिए ले आकर लैंप में न्यूट्रल दे देंगे और फिर यहीं से एक पंखा में दे देंगे, फिर यहीं से एक लैंप में दे देंगे। हो गया। देखिए कितना सिंपल है। और जो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, ठीक है। Thank you दोस्तों।